हाय फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे कि लाइंस और angles, ये जो आपका चैप्टर है, चैप्टर नंबर फाइव है आपके Class9th का, ये हम देखने वाले हैं। ये इसका पार्ट वन है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब हम पढ़ेंगे lines and angles. Lines and angles ये आपका Class9th का चैप्टर है, ठीक है। इसमें हम सबसे पहले तो देखो, हम इसमें लाइंस के बारे में बात करने वाले हैं। लाइंस, लाइंस कैसी होती हैं? लाइंस देखो, लाइन कई तरीके की हो सकती है। जैसे लाइन पैरेलल भी होती हैं, है ना, लाइन पैरेलल भी होती हैं एक दूसरे के। लाइन इंटरसेक्टिंग लाइंस भी होती हैं, जो किसी पॉइंट पे मीट कर जाएं, वो इंटरसेक्टिंग लाइंस होती हैं। angles, angles बहुत तरीके के होते हैं। सिक्सटी डिग्री का एंगल, फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल, ये सारे angles होते हैं, ठीक है। हम इन्हीं सब के बारे में कुछ बातें यहाँ पे देखेंगे। तो देखो, सबसे पहले तो हम angles के बारे में देखते हैं। हमारे पास मोस्टली नॉर्मली हम देखते हैं, जैसे थर्टी डिग्री का एक एंगल होता है, एक सिक्सटी डिग्री का एंगल होता है, एक forty degree, forty five degree का एंगल होता है, एक नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है और एक वन एट्टी डिग्री का एंगल होता है, ठीक है। ये कुछ ऐसा बनता है, ठीक है। ये वाला कुछ ऐसा बनता है, ये वाला कुछ ऐसा बनता है। नाइन्टी डिग्री तो सबको पता है ऐसा ही बनेगा, और वन एट्टी डिग्री हमेशा ऐसा बनता है, है ना। ये तो आपको नॉर्मली ये सारी चीज़ें पता है। अब हम सबसे पहले तो ये देखते हैं कि angles कितने तरीके के होते हैं। जैसे एंगल होते हैं, जैसे एडजेसेंट एंगल होते हैं। जब आप देखोगे कि कोई लाइन में कोई ऐसे रे है, ठीक है, उसके ऊपर कोई ऐसे रे स्टैंड करती है, तो ये जो दोनों का सम होगा, ये x मान लो, ये y मान लो, तो ये x प्लस y कितना होगा, वन एट्टी होगा, ठीक है, हमेशा। देखो यहाँ पे हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, पहले मैं यहाँ पे समराइज कर देती हूँ। एक तो लीनियर पेयर ऑफ angles, एक मिनट, हाँ, लीनियर पेयर ऑफ angles. दूसरा हम पढ़ने वाले हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ, ठीक है। तीसरा हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे करस्पॉन्डिंग angles कौन से होते हैं, ठीक है, फिर हम देखेंगे ऑल्टरनेट angles कौन से होते हैं। मोटा मोटा हम इतना ही देखने वाले हैं। और लाइंस तो हमारे पास दो मैंने पहले बता दी, एक तो पैरेलल होती हैं और एक इंटरसेक्टिंग होती हैं। अब देखो लीनियर पेयर ऑफ एंगल तो यही है, ये जो x प्लस वाई की वैल्यू, ये अगर कोई भी कहता है, मतलब आपकी बुक में ऐसा लिखा हुआ है कि कोई एक रे है उसके ऊपर कोई रे स्टैंड करती है तो जो दो एंगल बनते हैं इनका सम होता है 180 डिग्री, और वो कौन से एंगल होते हैं, वो होते यही लीनियर पेयर ऑफ angles ही हैं, जिनमें कि x प्लस वाई का सम कितना होता है 180। ये दोनों एंगल एक दूसरे के एडजेसेंट हैं। देखो एडजेसेंट एंगल आपको निकालने को जैसे आ जाता है कभी कभार, तो जैसे आपको यहाँ आप इस तरह दे रखा है तो फिर एडजेसेंट एंगल निकालना ईजी है, क्योंकि यहाँ पे दो ही एंगल है आपके पास गिन के। पर कभी कभार क्या हो जाता है, आपसे कह देता है राइट फोर एडजेसेंट angles, ठीक है, और कैसे बना देगा, एक ऐसे रे बना देता है, एक ऐसे बना देता है। अब आप कंफ्यूज कि ये क्या, क्या होगा इसका। देखो ये ए, ये मैंने बी मार्क कर दिया, ये ओ, ये सी और ये डी। देखो एडजेसेंट एंगल का मतलब ये होता है, इसमें तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो एक रे कॉमन होनी चाहिए, one ray must be common, और जो सेकेंड रे है, second ray must be on opposite sides. ये सबसे पहली चीज़ है कि एक रे कॉमन होनी चाहिए और जो सेकेंड रे होती हैं दोनों की अलग, जो दो रे होती हैं वो एकदम अपोजिट साइड में होंगी। तो आप देखो, अगर मैं यहाँ पे ही देखूं, ये वाला एंगल देखूं, ये वाला एंगल, देखो यार तीन ही एंगल बन रहे हैं मेनली, एक तो ये वाला बन रहा है, एक ये वाला बन रहा है, एक ये वाला बन रहा है। अब एडजेसेंट कौन से दो एंगल होंगे, एक तो ये दोनों हो जाएंगे, क्योंकि देखो ये सी ओ इज कॉमन और डी ओ और बी ओ दोनों अपोजिट साइड्स में है, है ना, दोनों अपोजिट साइड्स में ही है। उसी तरह यहाँ पे देखो, ये एंगल और ये एंगल एडजेसेंट होगा, क्यों? क्योंकि डीओ कॉमन है, एओ और सीओ अपोजिट साइड्स में है। ऐसे आप निकाल सकते हो इजीली, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हमेशा इंटरसेक्टिंग लाइंस में ही बनेंगे, ये कभी पैरेलल लाइंस में नहीं बनते। हाँ, ये कभी भी पैरेलल लाइंस में नहीं बनते। वर्टिकली अपोजिट angles हमेशा इक्वल होते हैं, ठीक है। वर्टिकली अपोजिट angles क्या होते हैं? हमेशा इक्वल होते हैं। देखो अम, ऐसे बने होते हैं, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, ठीक है। अब बात करते हैं करस्पॉन्डिंग ऑल्टरनेट angles की, ठीक है। और एक होता है को इंटीरियर angles भी होते हैं, मुझे अभी याद आया, को इंटीरियर angles भी होते हैं। अब ये जितनी भी बातें करस्पॉन्डिंग को इंटीरियर, ये सारी की सारी पैरेलल लाइंस की होगी। देखो, जब कोई दो पैरेलल लाइंस हों, ठीक है, और उस पर एक ट्रांसवर्सल ऐसे आ जाए, है ना, तो अब देखो करस्पॉन्डिंग angles कौन से होते हैं। करस्पॉन्डिंग angles होते हैं सेम साइड पे, दोनों पैरेलल लाइन की सेम साइड पे हो। मतलब जैसे ये वाला, अगर ये वाली पैरेलल लाइन नीचे वाली मैंने ली तो इसके ऊपर वाला ये वाला, और ये वाली लिया तो इसके ऊपर वाला, वो भी इधर साइड वाला, ये ये हो गया parallel, sorry corresponding angles. Alternate interior angles कैसे होते हैं? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल भी होते हैं, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर angles भी होते हैं। इंटीरियर एंगल वाले देखो, पहले तो मैं बताती हूँ ऑल्टरनेट angles कैसे। जहां पर भी आपको ऐसे जेड बनता हुआ दिख जाए ऐसे, तो ये और ये वाले जो एंगल होंगे वो ऑल्टरनेट। यहाँ पे देखो ये जेड बन रहा है, ध्यान से देखना यहाँ पे, ये मैं थोड़ा नीचे से इसलिए बना रही हूँ जिससे समझ में आए। देखो ये जेड, ठीक है, तो ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है, ये दोनों ऑल्टरनेट angles हो। करस्पॉन्डिंग एंगल भी इक्वल होते हैं, ऑल्टरनेट एंगल भी इक्वल होते हैं, पर कोई इंटीरियर एंगल होते हैं लीनियर पेयर ऑफ एंगल की तरह, इनका सम जो है वन एट्टी होता है। को इंटीरियर angles कौन से होते हैं? ये वाले, ये और ये, एक नीचे होगा एक ऊपर, ठीक है, ये को इंटीरियर होते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया हो। अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मेरी वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.